नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल aur_study पर। जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चावल के मूल्यों पर किलोग्राम का हिसाब करना सीखेंगे और इस वीडियो में हम ग्राम का निकालना यानी ग्राम का वैल्यू निकालना सीखेंगे। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि किलोग्राम का छोटा यूनिट होता है ग्राम, यानी किलोग्राम में कोई भी वस्तु दिया रहे, उसका मूल्य दिया रहे और ग्राम में आपको वस्तु लेना हो, यानी बहुत कम आपको वस्तु लेना हो, ग्राम में लेना हो, तो उसको पैसों का हिसाब कैसे करते हैं, आसान तरीका क्या इस वीडियो के माध्यम से, और यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया है ना, इस क्वेश्चन के सहारे हम सीखेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि किलोग्राम का यूज हमारी डेली लाइफ में होता है। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमारा जो क्वेश्चन है इसको केयरफुली पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, यदि यदि दो सौ रुपये में आठ kg, कैसे होता है किलो जी से होता है ग्राम, यानी दो सौ रुपये में आठ kg चावल मिलता है। मान लीजिए कि आप कहीं भी मार्केट जाते हैं ना, तो अगर आप दो सौ रुपये पेमेंट करते हैं ना, तो आपको आठ kg चावल प्रदान किया जाता है। तो तीस ग्राम चावल का मूल्य निकालें। दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए आठ kg चावल जो है ना दो सौ रुपये में मिल रहा है, तो इसी के हिसाब से और उसी दुकान में अगर तीस ग्राम चावल लेना हो तो कितना रुपए पेमेंट करना पड़ेगा, यह हमको फाइंड करना है। तो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो देखिए लिखेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन लिखेंगे। अब देखिए सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, सबसे पहले दिया है कि दो सौ रुपये में आठ kg चावल, यानी आठ kg चावल का मूल्य हमारा दिया है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे आठ kg चावल का मूल्य जो है कितना रुपये दिया है, तो हमारे यहाँ पर दो सौ रुपये दिया है। आठ kg चावल का मूल्य हमारे यहाँ पर दो सौ रुपये दे रखा है, तो हम यहाँ पर दो सौ रुपये लिख देंगे। अब देखिए हमको निकालना क्या है, तो हमको तीस ग्राम का दाम निकालना है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक kg यानी वन kg का मूल्य निकालेंगे, फिर उस kg को हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद ही ना ग्राम का वैल्यू हमारा निकलेगा। तो यहाँ से हम एक kg का कैसे निकालेंगे, तो एक kg यानी वन kg का निकालने के लिए आपको डायरेक्ट यहाँ पर वन kg कर देना है, यानी आठ kg की जगह पर मैंने वन kg कर दिया। तो ये जो आठ है बराबर के लेफ्ट साइड में है और kg के गुना में, यानी यहाँ पर कोई भी चिन्ह है तो समझिए गुना छिपा है, और यही आठ बराबर के राइट में जाएगा तो जो भी नंबर यानी दो सौ रुपये है ना पहले से, इसके बट्टे में ये वाला आठ यहाँ पर लग जाएगा, और रुपये है तो रुपये हम यहाँ पर लिख देंगे। अब देखिए क्या होगा कि आठ से कटाएंगे दो सौ, कितना बार में कटेगा देखिए, आठ से कटाएंगे दो सौ तो आठ दूनी की सोलह, इसमें से चार बचेगा ना, तो वह चार इस जीरो के पहले लग जाएगा तो ये हो जाएगा चालीस, और आठ के पड़े में चालीस जो है ना, आठ पंजे चालीस यानी पाँच बार में आता है। तो हमारा एक kg चावल का मूल्य निकल गया। तो यहाँ पर हमारा एक kg चावल का मूल्य निकल चुका है। एक kg चावल का मूल्य बराबर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पर निकल कर आ चुका है।
तो मैंने कहा था कि जब एक kg चावल का मूल्य निकल जाए ना तो इसको हम gram में कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए gram में कन्वर्ट करने के लिए आपको थोड़ा सा याद करना होगा कि एक किलोग्राम में हमारा एक हज़ार gram होता है, यानी एक किलोग्राम के बराबर हमारा एक हज़ार gram होता है। ये आपको याद कर लेना है क्योंकि ये एक kg में इतना gram होता है। अब देखिए जब एक kg का मूल्य पच्चीस रुपया है तो एक हज़ार gram का भी मूल्य तो पच्चीस रुपया ही होगा ना, क्योंकि मैंने सिर्फ kg को जी में कन्वर्ट किया है, ना कि पच्चीस रुपये को पैसा में। तो पच्चीस रुपये है तो यहाँ भी आपका पच्चीस रुपये ही रहेगा, समझ रहे हैं ना। अब यहाँ से हमको क्या करना है कि हमको यहाँ से एक gram का मूल्य निकालना है। एक gram या आप कह सकते हैं कि आप दस gram का मूल्य भी निकाल सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में हमको तीस gram का मूल्य निकालना है। तो अगर हम यहाँ से सिर्फ दस gram का मूल्य निकाल लेते हैं ना, तो तीस gram का मूल्य निकालना बड़ी आसान हो जाएगा। या आप चाहे तो यहाँ से एक gram का मूल्य निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ से एक gram का ही मूल्य निकालेंगे, उससे क्या होगा कि सात gram, दस gram, पंद्रह gram, यानी कितना हो gram का मूल्य निकल सकता है अगर एक gram का मूल्य निकलता है तो। तो यहाँ पर देखिए एक हज़ार gram है, यहाँ से हमको यहाँ से हमको एक gram का मूल्य निकालना है। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पर एक हज़ार gram है ना, वहाँ पर हम एक gram कर देंगे। एक gram हमने कर दिया। अब देखिए ये जो एक हज़ार है बराबर के लेफ्ट में है और gram के यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं तो समझिए गुना छिपा है। तो जब यही एक हज़ार बराबर के राइट में भेजेंगे तो जो भी नंबर है इसके भागे में, यानी भागा मतलब होता है बटा, यानी पच्चीस के बटे में ये वाला एक हज़ार यहाँ पर आ जाएगा और रुपये है तो रुपये यहाँ पर हो जाएगा। यानी एक gram का मूल्य हमारा इतना रुपये हो गया। अब हम इसको थोड़ा सा कट कर लेंगे। देखिए पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस चौके सौ होता है और ये वाला जीरो यहाँ पर उतर जाएगा, यानी पच्चीस चालीस में गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर एक हज़ार हो जाएगा। यानी एक बटे चालीस क्या हो गया, एक बटे चालीस जो है ना हमारा एक gram का दाम हो गया एक बटे चालीस रुपये, समझ रहे हैं ना। लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में यहाँ पर कह रहा है कि तीस gram का वैल्यू क्या होगा, यानी तीस gram का मूल्य क्या होगा। तो यहाँ पर हमारा एक gram का मूल्य जो है एक बटा चालीस रुपये निकल चुका है। तो हमको तीस gram का निकालना है। तो हम क्या करेंगे, बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड दोनों तरफ सिर्फ तीस से गुना कर देंगे और हमारा तीस gram का मूल्य निकल जाएगा। तो चलिए गुना कर देते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर दोनों तरफ तीस से गुना कर देंगे, यानी यहाँ पर एक gram है तो एक गुने हम तीस gram कर देंगे और यहाँ पर एक बटा चालीस रुपये है तो एक बटा चालीस में हम तीस रुपये से गुना कर देंगे, जो कि हमने यहाँ पर कर दिया। अब देखिए यहाँ पर जो है एक जीरो से ये वाला एक जीरो कट जाएगा और एक का गुना करेंगे तीन में तो आपका तीन और बटा में क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार हो जाएगा। उसके बाद बराबर में एक का गुना करेंगे तीस में तो आपका तीस gram, यानी gram को जी से डिनोट करते हैं, यानी तीस gram का वैल्यू हमारा तीन बटा चार हो गया। अब क्या करेंगे, हम इसको तीन में चार से भाग करेंगे। देखिए जब यहाँ पर हम तीन में चार से डिवाइड करेंगे तो तीन में तो चार से भाग लगेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जीरो और दशमलव लगाएंगे। यानी सबसे पहले हम यहाँ पर दशमलव लगाएंगे और दशमलव के पहले जीरो लगाते हैं अच्छा लगने के लिए, यानी जीरो दशमलव लगाएंगे। उसके बाद मान लीजिए यहाँ पर जीरो हो गया, यानी जब दशमलव लगा देते हैं तो यहाँ पर जीरो लगाने की छूट हो जाती है, तो यहाँ पर तीस हो गया और चार से तीस घटाएंगे तो चार सत्ते के अट्ठाईस, यानी सात बार में कटेगा। फिर इसमें से तीस में से अट्ठाईस घटाएंगे तो दो बचेगा और उस दो पर फिर जीरो लगा सकते हैं। तो अगर बीस हो गया तो चार पंजे बीस, यानी यहाँ पर पाँच हो जाएगा, यानी जीरो दशमलव सात पाँच ये हमारा तीस gram का मूल्य यहाँ पर निकल चुका है। जिसको अगर रुपए है तो इस ये कितना रुपए हो जाएगा, तो जीरो रुपये और पचहत्तर पैसे, यानी पॉइंट के राइट में जो होता है पैसा होता है। तो तीस gram का वैल्यू जीरो रुपये और पचहत्तर पैसे हमारे होंगे, यानी एक रुपये से पच्चीस पैसा कम होंगे। तो, तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के माध्यम से इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना आप सीख गए होंगे। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।